गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश ग्रामर इसमें हम chapter number twenty conjunctions joining words पढ़ेंगे। कंजक्शंस क्या होते हैं? यानी कि दो सेंटेंस को जब हम जोड़ के लिखते हैं तो वो होते हैं, उनमें हम कंजक्शन का यूज़ करते हैं। अब कंजक्शंस कौन कौन से होते हैं? जैसे होता है एंड बट because और सो ये होते हैं कंजक्शंस ठीक है? जब हम दो सेंटेंस को जोड़ते हैं तो इन इन कंजक्शंस का यूज़ करते हैं। लेकिन इनका कंजक्शन का यूज़ कैसे करते हैं ये मैं भी आपको बताऊँगी। अभी आप कंजक्शंस और भी होते हैं बट आज हम इन्हीं कंजक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। एंड मतलब हिंदी में होता है और, बट मतलब होता है लेकिन, पर और किंतु। बिकॉज़ मतलब क्योंकि, और मतलब या, सो मतलब इसलिए। ठीक है? ये इनके हिंदी के मीनिंग है, ठीक है? तो ये चीज़ आपको पहले याद करनी होगी। अब हम सबसे पहले एंड का यूज़ करते हैं कि एंड का यूज़ कब करते हैं। जब हमारे पास में सिमिलर सेंटेंस जोड़ते हैं, हम सिमिलर सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज़ करते हैं। किसका? एंड का। सिमिलर सेंटेंस है। जैसे मान लीजिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, I have chocolate full stop I have ice cream, ठीक है? आइसक्रीम मतलब मेरे पास चॉकलेट है और मेरे पास ही आइसक्रीम है, यानी कि दोनों चीज़ें मेरे पास में, डिफरेंट पर्सन के पास में नहीं है, दोनों चीज़ें मेरे पास में ही है। एक ही जने की बात हो रही है, सिमिलर सिमिलर सेंटेंस है दोनों, एक जने के पास में दो चीज़ें होना यानी कि उसमें हम एंड का यूज़ करते हैं। अगर सिमिलर सेंटेंस हो तो इसमें हम कैसे यूज़ करेंगे? आई हैव चॉकलेट एंड, दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए एंड आइसक्रीम, यानी कि मेरे पास में चॉकलेट और आइसक्रीम है, ठीक है? ये सेंटेंस बनेगा। जब हम सिमिलर सेंटेंस को जोड़ते हैं, सिमिलर सेंटेंस यानी कि एक ही जने के पास में चॉकलेट भी है और आइसक्रीम भी है, लेकिन इसके लिए दो सेंटेंस बन, बने हुए हैं, देखिए, ठीक है? लेकिन इन दोनों को एक सेंटेंस बनाना है हमको, तो हम उसको जोड़ने के लिए एंड का कंजक्शन का यूज़ करेंगे। ये एंड हमने जो यूज़ किया है ये होता है कंजक्शन। तो I have chocolate and ice cream, तो ये एंड का आपको मीनिंग मतलब समझ में आएगा कि दो सिमिलर दो सिमिलर सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज़ करेंगे, ठीक है? जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ, Aditi run fast, Renu run fast, दोनों रन कर रही हैं, तेज रन कर रही हैं, तो क्या होगा, Aditi and Renu run fast, यानी कि सेंटेंस सिमिलर है, बस नेम चेंज है दोनों के, तो इनमें हम एंड का यूज़ करेंगे, Aditi and Renu run fast. Similar sentence को जोड़ने के लिए आपको ये याद रखना है, सिमिलर सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है बट। अब बट का यूज़ कैसे करते हैं?
जब दो डिफरेंट टाइप या हमारे पास में दो आइडिया आता है कुछ आइडिया हम कुछ आइडिया बता रहे हैं हमारा तो उस सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम बट का यूज़ करते हैं। जैसे for example I I play play so much मैं क्या हुआ? बहुत खेला। मैं बहुत खेला या खेली। I am not tired but मैं नहीं थका या नहीं थकी, ठीक है? तो ये क्या हो गया? हमारे पास दो सेंटेंस हो गए। अब ये क्या है? डिफरेंट डिफरेंट सेंटेंस है। यहाँ पर तो सेम सेंटेंस थे सिमिलर सेंटेंस थे। यहाँ पे I played so much में बहुत खेला या खेली but I am not tired लेकिन मैं नहीं थका। अब इसमें लेकिन आया, जो लेकिन जो, लेकिन का जो मतलब है English में वो होता है बट ठीक है? तो जो डिफरेंट टाइप के सेंट या हम कोई आइडिया बता रहे हैं, हम हमारी बता रहे हैं कि मैं इतना काम कर लिया फिर भी मैं नहीं थका। अगर मैं ये बोलूँगी मैंने इतना डांस किया फिर भी मैं नहीं थकी, ठीक है? तो उस कंडीशन पे हम बट का यूज़ करते हैं। जब हम दो डिफरेंट टाइप के सेंटेंस होते हैं और हम हमारा आइडिया बता रहे हैं कि या हम हमारा कुछ एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मैं इतना काम करता हूँ फिर भी मैं नहीं थका, मैं वहाँ गया था लेकिन ये नहीं हुआ। इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं ना, मैं स्कूल गया लेकिन स्कूल बंद था, इस तरीके से जो होते हैं दो डिफरेंट टाइप के आइडिया बताना, डिफरेंट टाइप के सेंटेंस, उसमें हम बट का यूज़ करते हैं। तो इसको करने के लिए I played so much but I am not tired, ठीक है। बट अब जो इसमें बट का यूज़ हुआ है, दो सेंटेंस अभी तो क्या है फुल स्टॉप लग गया तो ये दोनों सेंटेंस अलग अलग है, बट हमने इसमें बट का यूज़ कर लिया तो वो सेंटेंस पूरा एक हो गया, ठीक है। अब ये डिफरेंट सेंटेंस नहीं रहा, ये दोनों से एक सेंटेंस बन गया। I played so much, मैं बहुत खेला लेकिन मैं नहीं थका, ठीक है। इस तरीके से बट का यूज होता है, दो डिफरेंट टाइप के सेंटेंस में बट का यूज करते हैं। नेक्स्ट है because, ठीक है। Because मैंने आपको बताया क्योंकि होता है, because मतलब होता है क्योंकि। तो इसका कब होता है, अगर दो सेंटेंस के बीच में रीज़न हो, जैसे मान लो आपके पास कोई रीज़न है सेंटेंस में, जैसे मैं बोलती हूँ आप बहुत खुश हो या आप आ, हाँ, जैसे मैंने फॉर एग्जांपल लिखा, जैसे आशा वॉज हैप्पी, आशा क्या थी, बहुत खुश थी, ये सेंटेंस हो गया she won the race.
She won the race वो रेस जीत गई थी, ठीक है? तो ये क्या हो गए? डिफरेंट डिफरेंट सेंटेंस हो गए। अब इनको जोड़ने के लिए because का यूज़ किया है, ठीक है? ये भी डिफरेंट टाइप के हैं सेंटेंस लेकिन इसमें रीज़न है, वो खुश क्यों थी? क्योंकि वो रेस जीत गई थी, ठीक है? इसलिए डिफरेंट टाइप का है सेंटेंस बट वो खुश इसलिए थी क्योंकि वो रेस जीत गई थी। अगर सेंटेंस के बीच में एक सेंटेंस में तो बताता है कि वो वो ये काम करके बहुत खुश है या सैड है बट दूसरा सेंटेंस उसका रीज़न बता रहा है। अगर दूसरा सेंटेंस रीज़न बता रहा है तो उस कंडीशन पे हम because का यूज़ करेंगे। जैसे Asha was happy because she won the race ठीक है? तो ये अब दोनों सेंटेंस मिला के एक सेंटेंस बन गया, ठीक है? तो यहाँ पे कंजक्शन जो यूज़ हुआ है वो because हुआ है। अगर कंडीशन में सेकंड जो सेकंड सेंटेंस हमें रीज़न बता रहा है कि वो फ़र्स्ट सेंटेंस में तो हम जो भी है सैड है हैप्पी है क्राई है बट उसका रीज़न हम क्यों दुखी हैं, क्यों खुश हैं, क्यों क्या कर रहे हैं, जो भी है, उसका रीज़न सेकंड सेंटेंस हमें बता रहा है तो उस कंडीशन पे हम because का यूज़ करेंगे, ठीक है? अभी आता है और, ये देखिए, और मतलब होता है या। और का यूज़ कब करते हैं? अगर आप कहीं जा रहे हैं, जैसे मान लो आपके पास दो चॉइस है, फॉर एग्जांपल दो चॉइस है, अगर आप कहीं जा रहे हैं तो आपके पास में दो चॉइस है, एक कार है और एक बाइक है, तो वो आपके पास चॉइस हो गई, ठीक है? तो उन दोनों में से आप कौन सी चॉइस लेंगे, कार और बाइक? तो उस कंडीशन पे हम कार और जो और बीच में आया है ना वो कंजक्शन है, तो वो दो को सेंटेंस को जोड़ रहा है, ठीक है? तो चॉइस जब हम चॉइस आ जाती है तो उस कंडीशन पे हम और का यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए for example, would you like to have to tea और कॉफ़ी, ठीक है, तुम्हें क्या पसंद क्या पसंद क्या लेना पसंद करेंगे आप? जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कुछ पूछा कि आप कॉफ़ी लेंगे या आप, जैसे मैंने लिखा would would you like to have to tea और कॉफ़ी, टी और कॉफ़ी, ठीक है। अब इसमें जो ये और आया वो हो गया कंजक्शन, यानी कि टी और कॉफ़ी में से मैंने ऑफर किया है सामने वाले को कि आप टी लेंगे या कॉफ़ी लेंगे, चॉइस दी है, तो उस कंडीशन पे होता है और का यूज़। अगर हमारे पास में दो चीज़ों में चॉइस हो, जैसे मान लीजिए आपको कुछ पहननी है, अब आपको मैंने जीन्स पहनना है या फ्रॉक पहनना है तो वो चॉइस हो गई आपकी। तो आप फ्रॉक और जीन्स, ये आप तो जो और उसमें यूज़ हुआ है वो होता है कंजक्शन। तो और का यूज़ कब करते हैं? जब हमारे पास में चॉइस हो। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास सो। सो मतलब होता है इसलिए, ठीक है, लास्ट। तो इसमें क्या है, अगर एक सेंटेंस में हम कुछ कह रहे हैं और उसकी वजह से आगे वाले सेंटेंस में कुछ हुआ है, ठीक है, जैसे मान लीजिए हम एग्जाम्पल दिया मैंने आपको, I was tired, यानी कि मैं थक गई थी, तो क्या हुआ, आगे क्या हुआ उसकी वजह से? मैं थक गई थी। इसमें क्या है फ़र्स्ट सेंटेंस की वजह से जो नेक्स्ट सेंटेंस में जो रीज़न आएगा तो उसकी वजह इस, जब मैं फ़र्स्ट सेंटेंस में क्या बोल रही हूँ कि I was थक गई थी तो मैंने बाद में क्या किया तो उस कंडीशन पे सौ का यूज़ होगा। अगर मैंने फ़र्स्ट सेंटेंस की वजह से नेक्स्ट सेंटेंस में सेकंड स्टेप लिया कुछ, इसकी वजह से दूसरे सेंटेंस में मैंने कुछ स्टेप लिया तो उसको जोड़ने के लिए, उन दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए हमको सो का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे I was tired मैं थक गई थी। अब नेक्स्ट है I went to sleep तो मैं कहाँ चली गई? सोने चली गई, क्योंकि मैं थक गई थी इसलिए मैं सो गई थी। तो I was tired so I went to sleep इसलिए मैं सोने चली गई, इसलिए। तो जो सो का मतलब बताया इसलिए, तो जो सौ यूज़ हुआ है वो है कंजक्शन, ठीक है। तो ये चार पांच जो कंजक्शन है उनका पहले आपको आ, समझना पड़ेगा कि एंड का यूज़ कब होता है, जब सिमिलर सेंटेंस हो, ठीक है। सिमिलर सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज़ करते हैं। अभी हम बट का पढ़ेंगे। बट में मैंने आपको क्या बताया कि इसका मतलब होता है लेकिन और किंतु। तो ये मैं आपको समझा चुकी हूँ कि भाई जैसे कोई आइडिया आता है या दो अपोजिट चीज़ होती है, डिफरेंट सेंटेंस सेंटेंस होते हैं या दो अपोजिट सेंटेंस में अपोजिट होता है कुछ, तो हम बट का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ बताया था I played so much, में बहुत खेला बट लेकिन मैं नहीं थका, ठीक है, और मैं थका भी नहीं या थकी भी नहीं। तो इसमें मैंने दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए एक सेंटेंस एक सेंटेंस बनाने के लिए उसमें बट का यूज़ किया था। अभी because because का यूज़ कब करते हैं, जब दो सेंटेंस के बीच में कोई रीज़न होता है। जैसे यहाँ पर एक सेंटेंस है, इसका रीज़न क्या है, तो अगर दूसरे सेंटेंस में उसका रीज़न पता चल रहा है, ठीक है, इस सेंटेंस में वो चीज़ जो भी क्रिया हो रही है, अगर जो भी काम हो रहा है, अगर उसका उसका रीज़न हमें सेकंड सेंटेंस में पता चल रहा है, तो दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए हमें because का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। जैसे वो खुश थी, वो क्यों खुश थी हमें तो अभी तक नहीं पता, ठीक है। जैसे मैंने इसमें ये लगा दिया कि अभी तक हमें नहीं पता, वो बस लिखा हुआ आ रहा है आशा वाज हैप्पी वो खुश थी। बट वो क्यों खुश थी, इसका रीज़न अभी नहीं पता। लेकिन अगर इसका रीज़न लिखा हुआ हो सेकंड वाले सेंटेंस में she won the race क्योंकि वो रेस जीत गई थी। तो इन दोनों सेंटेंस को एक सेंटेंस बनाने के लिए हमें because का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है? अब है और और यानी या, जब दो चीज़ों में चॉइस करनी हो, या तो बैठो या जाओ, या तो खाओ या फिर मत खाओ, दो चीज़ों में चॉइस करनी पड़ती है, या तो कार में जाओ या बाइक में जाओ, ठीक है? दो चीज़ों में जब हमें कंपैरिजन चॉइस करनी पड़ेगी तो हम उस कंडीशन में दो सेंटेंस होते हैं हमारे पास में। अगर उन दोनों में, जैसे मान लो आपको कोई पूछता है कि आपको चाय चाहिए या फिर कॉफ़ी चाहिए, या आता है बीच में तो या का मतलब क्या होता है? और, या तो कॉफ़ी और टी, दोनों में से आप जो प्रीफर करते हो वो लो, तो वो होती है चॉइस, ठीक है? तो चॉइस, जब भी चॉइस वाली बात आती है तो हम और का यूज़ करते हैं। अब सौ का यूज़ क्यों करते हैं, क्या करते हैं? जब फ़र्स्ट सेंटेंस में हमें पता है कि मैं थक गई हूँ, बट मैं उसका जब नेक्स्ट सेंटेंस है उसमें मैंने उसका रीज़न बता दिया कि मैंने उसके लिए क्या करा, मैं सोने चली गई, I went to sleep, ठीक है, मैं थक गई थी इसलिए मैं सोने चली गई, ओके। तो अगर नेक्स्ट स्टेप में मैंने उसका थकने के चक्कर में मैंने उसको पूरा कर लिया काम अपना कि हाँ मैं सोने चली गई थी, तो उसमें हम सौ का यूज़ करते हैं। तो ये होती है चीज़, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब इसकी Worksheet है, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, tick the correct conjunctions, he works hard, उसने क्या करा, बहुत अच्छा कहा, मतलब उसने जो काम किया ना, बहुत वर्क जो किया ना उसने, उसने मेहनत करी बहुत ज़्यादा, तो वो सक्सेस हुई। तो हम कोई काम करते हैं अगर उससे हमें सफलता मिलती है कोई चीज़ से, ठीक है, या फिर हमें कोई, जैसे मैंने यहाँ बताया था मैं थक गई थी इसलिए मैं सोने चली गई, सो गया, हमें थोड़ा सा रिलीफ मिला, तो यानी कि हमने यहाँ पे सौ का यूज़ किया, इसीलिए हमने यहाँ बट और सौ में से सौ का यूज़ किया। रॉनी स्वीट है और शेलफिश, मतलब वो स्वीट भी है, अच्छा भी है और शेलफिश है, तो दोनों अपोजिट हो गए, स्वीट और सेल्फिश दोनों अपोजिट हो गए। हालाँकि बात एक चीज़ की हो रही है, एक ही बंदे की हो रही है, बट यहाँ पे दोनों जो हो रही है उसके बारे में बात, वो दोनों अपोजिट है। या यहाँ पर स्वीट है, स्वीट मतलब तो बहुत प्यारा मधुर होता है, और सेल्फी मतलब जो काम नहीं मानता, अपने मर्जी का काम करता है, वो सेल्फिश है, ठीक है। तो इसमें हम बट का यूज़ करेंगे, बट तो यहाँ आएगा Ronnie sweet but selfish. Mister Arora is kind and but helpful. अब मिस्टर अरोड़ा काइंड भी है, दयालु भी है और हेल्पफुल भी है, तो ये दोनों अपोजिट नहीं है। काइंड और दयालु मतलब हेल्प, हेल्पफुल मतलब वही होता है, ठीक है, यानी कि काम करने वाला है, मदद करने वाला, दयालु है, ये सारा एक ही मीनिंग होता है। I could no go out I was not मैं बाहर नहीं गया। I was not well क्योंकि मैंने, अब मैंने यहाँ पर क्या बताया, जब कोई रीज़न हमें सेकंड सेंटेंस से पता चल जाता है तो हम उसमें बिकॉज़ का यूज़ करते हैं। अब इसमें I could not go out इसमें तो हमें पता नहीं चल रहा कि वो क्यों नहीं गया बाहर, लेकिन सेकंड सेंटेंस में उसने रीज़न बता दिया क्योंकि वो ठीक नहीं था, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी तो यहाँ बिकॉज़ आ जाएगा। Mani is tall Ruhi is fat तो मनी क्या है? टॉल है, लंबी है बट रूही इज़ फैट ठीक है? दोनों में बट आएगा। The baby is cute and naughty ठीक है? बेबी क्या है? क्यूट भी है और नॉटी भी है। दे आर पुअर अब वो क्या है? वे गरीब है लेकिन हैप्पी हैं। तो ये दोनों पुअर और हैप्पी अपोजिट हो गया। तो यहाँ पे हम बट का यूज़ करेंगे कि वो पुअर तो हैं लेकिन वो खुश हैं। You buy oranges mangoes तो उसने, तुमने क्या खरीदे? मैंगोज और और मैंगोज और ऑरेंज खरीदे तो यहाँ पर एंड आएगा। अब join the sentence with the conjunction given in the bracket and rewrite them अब जैसे the moon is cool the sun is hot तो इसमें बट का यूज़ करना है। तो कैसे किया मैंने? The moon is cool but the sun is hot Rahul is young he is strong तो Rahul is young and strong ठीक है? इस तरीके से बनेगा। दोनों सेंटेंस को एक में कन्वर्ट कर दिया। He is rich he is not happy अब आएगा इसमें बट ही इज़ रिच वह अमीर तो है, मन से भी अमीर है, वैसे भी अमीर है बट वो खुश नहीं है तो बट नॉट हैप्पी ठीक है? इस तरीके से आपको दो सेंटेंस के बीच में जो मैंने ये डैश में ब्रैकेट में दे रखा है, उसका यूज़ करना है। अब है choose the correct conjunction to fill in the blanks and so but और और इनका आपको यूज़ करना है। तो जैसे Shweta dash Soni are sisters Shweta और सोनी सिस्टर्स है। Rani is fat but Yukta is thin sit here और ली या तो बैठ जाओ या फिर जाओ। तो दोनों में हमको चॉइस मिल गई, या तो बैठ जाओ या, या जाओ। तो दो चॉइस मिल रही है तो चॉइस में जहाँ मिलती है तो हम किसका यूज़ करते हैं? और का। तो इसी तरीके से आपको ये पूरा कंप्लीट करना है। Okay thank you.